सो हेलो दोस्तों, अगेन welcome है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अर्निंग से रिलेटेड thumbnail क्रिएट करेंगे और आज के इस वीडियो में जो thumbnail हम क्रिएट करने वाले हैं वो इनकम ट्रिक के ऊपर होने वाला है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे इनकम ट्रिक का एक thumbnail देख सकते हो, इस वाले thumbnail को हम लोग इस वीडियो में क्रिएट करेंगे। अभी यहाँ पे जो thumbnail है ये इनकम ट्रिक का है और यहाँ पे आप लोग thumbnail देख सकते हो, ये मैंने अपना thumbnail क्रिएट किया है। तो आप भी इस तरीके से अपना एक thumbnail क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। इस वीडियो में मैं आपको बहुत आसान तरीके से बताने वाला हूं कैसे आपको इनकम ट्रिक के जैसा thumbnail क्रिएट करना है। साथ ही साथ इस वीडियो में आपको thumbnail का complete material plus PLP file भी दूंगा। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, यूजफुल है, वीडियो को एंड तक वॉच करना। साथ ही आप लोगों से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल पे आगे भी आपको ऐसे बहुत सारे thumbnail से रिलेटेड मटेरियल मिलेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। साथ ही बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लेना ताकि नई आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। वीडियो को बनाने में काफी ज्यादा मेहनत लगती है तो एक लाइक तो करके जाना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों यार thumbnail को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको thumbnail का जो भी मटेरियल है उसको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो thumbnail के मटेरियल को डाउनलोड करने के लिए आपको जाना है मेरे Telegram Channel पे, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, techsun Abhishek करके मेरा Telegram Channel है। साथ ही साथ इस चैनल का जो लिंक है वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो वहां पे भी आप चैनल पे विजिट कर सकते हो, चैनल को ज्वाइन कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं अपने Telegram Channel पे हमेशा नए नए thumbnail के PLP file, पूरा मटेरियल, सभी चीज़ें वहां पे अपलोड करता रहता हूं, जो कि आपके काफ़ी ज़्यादा यूज में आने वाले हैं। तो चैनल को अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ज्वाइन कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। और इस thumbnail का जो भी मटेरियल है, जो PLP file है, सभी आपको Telegram Channel पे दे दूंगा, वहां से आप लोग इजीली डाउनलोड कर पाओगे। तो आपको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे मेरे Telegram Channel पे आना है। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे इस thumbnail का जो भी मटेरियल है और जो PLP file है उसको मैंने यहाँ पे पहले से अपलोड कर दिया है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पे thumbnail का मटेरियल भी डाउनलोड कर सकते हो, साथ ही साथ यहाँ पे thumbnail का जो PLP है उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। दोनों चीजों को मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया है। तो यहाँ पे हम thumbnail के PLP file से अपना thumbnail क्रिएट करेंगे। इससे आपका काफी ज्यादा समय यहाँ पे सेव होगा, काफी ज्यादा टाइम आप लोगों का यहाँ पे बचेगा। तो thumbnail का जो PLP file है सबसे पहले हम उसको यहाँ से डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको thumbnail का जो PLP file है उसके थ्री डॉट पर आपको क्लिक करना है। थ्री डॉट पर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे then यहाँ पे आपके सामने सेव टू डाउनलोड्स का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो आपका जो PLP file है वो आपके फोन में सेव हो जाएगा, आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखना है, ये वाला जो PLP file है इसमें एक पासवर्ड लगा हुआ है जिसको आपको पासवर्ड देके अनजिप करना पड़ेगा। और ये जो पासवर्ड है ये आपको इसी वीडियो में आगे कहीं भी मिल जाएगा। तो वीडियो को आप बिना स्किप करे कंप्लीट वॉच करना, पासवर्ड आपको कहीं भी मिल सकता है, उसी पासवर्ड से आपका जो PLP है वो अनलॉक होगा। वो मैं आगे आपको वीडियो में बता देता हूँ। चलिए यहाँ पे जैसे ही आप अपने PLP file को डाउनलोड कर लोगे, then download करने के बाद आपको यहाँ से सिंपली बैक आना है। अब बैक आने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने PLP file को अनलॉक करना है। तो उसके लिए यहाँ पे आपको अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप फाइल मैनेजर को ओपन करोगे, यहाँ पे आपको इंटरनल स्टोरेज पे आना है। जैसे ही आप लोग इंटरनल स्टोरेज पे आओगे, then यहाँ पे आपको डाउनलोड वाले फोल्डर पे आना है। यहाँ पे जैसे ही डाउनलोड वाले फोल्डर पे आओगे, then यहाँ पे आपको टेलीग्राम करके फोल्डर मिलेगा, इसको आपको ओपन कर लेना है। अब इसको जैसे ही आप ओपन करोगे तो यहाँ पे जो PLP file आपने डाउनलोड किया है, जो जिप फाइल आपने डाउनलोड किया है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे आपको इसको अनजिप करना है, या आप बोल सकते हो इसको आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करना है। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, then यहाँ पे आपके सामने एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन आएगा, या हो सकता है आपके फ़ोन में अनजिप का ऑप्शन आए, दोनों में से कोई ऑप्शन आपके सामने आ सकता है, तो उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग उस पर क्लिक करोगे, then again से यहाँ पे सेम ऑप्शन आपके सामने आएगा। जैसे यहाँ पे एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन फिर से आ रहा है, तो इस पर मैं क्लिक कर लूंगा। अब इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, then यहाँ पे आप लोग देख पाओगे आपसे यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा। तो ये जो पासवर्ड है ये आपको कहाँ से मिलेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया इसी वीडियो में कहीं आपको पासवर्ड मिल जाएगा, तो वीडियो में आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। जो पासवर्ड है वो मैंने आपको वीडियो में दे दिया है, उसी पासवर्ड को आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड को इंटर कर देता हूँ, आपको वीडियो में पासवर्ड मिल जाएगा, उसी पासवर्ड को यहाँ पे इंटर कर लेना। पासवर्ड को इंटर करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करोगे, then यहाँ पे आपका जो PLP file है वो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, अनलॉक हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे आपका काम कंप्लीट हो चुका है। यहाँ से आपका जो PLP file है वो अनलॉक हो चुका है। अब इसको आप अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में आसानी से यूज कर पाओगे। तो चलिए आपको कैसे इसको यूज करना है वो भी आपको बता देता हूँ। तो सिंपली यहाँ से आपको बैक कर लेना है। अब बैक करने के बाद आपको अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही आप लोग अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको my project का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पे जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे, then यहाँ पे आपके सामने PLP file वाला पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको ऊपर में PLP का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब इस पे जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे, then यहाँ पे आपको फिर से अपने डाउनलोड वाले फोल्डर पे आना है। डाउनलोड वाले फोल्डर पे आने के बाद आपको फिर से टेलीग्राम वाले फोल्डर को ओपन करना है। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे, then यहाँ पे जो आपका जिप फाइल था, जो आपका PLP file था, उसका एक फोल्डर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो उसको आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे आपको अपना जो PLP file है वो देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे आपको इसको कैसे यूज करना है, यूज करने के लिए सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आएगा ओपन एंड ऐड का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो आपका जो PLP file है वो आपके पिक्सल लैब एप्लीकेशन में ओपन हो जाएगा और जो भी आपका thumbnail है वो यहाँ पे क्रिएट होके आ जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप सारी चीज़ों को इजीली कस्टमाइज कर पाओगे, सारी चीज़ों को एडिट कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको अपने thumbnail को कैसे क्रिएट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे आप लेयर पर क्लिक करोगे देन यहाँ पे आप लोग सारी फाइल्स देख पाओगे। जो चीज़ें, जो मटेरियल मैंने इस thumbnail में यूज किया है वो सभी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे जो मेरा फोटो है उसको आपको यहाँ से डिलीट कर लेना है। जैसे आप लोग यहाँ पे फोटो को डिलीट करोगे तो आप लोग यहाँ से बैक करोगे, अब आप लोग यहाँ पे देख पाओगे जो फोटो था वो यहाँ से हट चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली अपना जो भी पीएनजी आप लोग यहाँ पे ऐड करना चाहते हो उसको यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो आपका जो thumbnail है वो इजीली यहाँ पे रेडी हो जाएगा। अगर आप लोग यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह को चेंज करना चाहते हो तो उसको भी आप इजीली यहाँ से चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप लेयर पे क्लिक करोगे देन जो भी मटेरियल यहाँ पे मैंने यूज किया है उन सभी को आप लोग यहाँ पे एडिट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो और अपना एक प्रोफेशनल thumbnail आसानी से क्रिएट कर सकते हो। तो इस तरीके से आप लोग PLP का यूज करके अपना एक प्रोफेशनल thumbnail क्रिएट कर सकते हो, इनकम ट्रिक के जैसा अपना thumbnail क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों मैं होप करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। चैनल पे नए हो, आगे भी ऐसे वीडियो देखना पसंद करते हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, क्योंकि आगे आपको इनकम ट्रिक से रिलेटेड और भी सारे thumbnail मिलने वाले हैं। तो सब्सक्राइब करके रखना, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना। बाकी यार इस thumbnail का जो भी PLP file है, जो मटेरियल है, उसको मैंने टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया है, वहां पे जाके ज्वाइन कर लेना, मटेरियल को डाउनलोड कर लेना। और जो PLP file का पासवर्ड है वो इस वीडियो में आपको मिल गया होगा, तो उस पासवर्ड से आप PLP file को अनलॉक कर लेना। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।